अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए आपका जो PayPal अकाउंट है, जब आप उसको यूज़ करना स्टार्ट करते हैं तो जब पेमेंट्स वगैरह खासतौर पर रिसीव करते हैं तो उसके बाद नॉर्मली जो है PayPal आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगने के लिए आपके अकाउंट को लिमिटेड कर देता है। जैसे यहाँ पे देखिए, ये बंदा है, इनके पास पचास डॉलर जब इन्होंने रिसीव किए तो PayPal की ईमेल आई, we need your help with a quick review of your account. तो PayPal ने इनसे जो है ड्राइविंग लाइसेंस या यानी फ़ोटो आईडी मांगी थी। फ़ोटो आईडी में आप ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट वगैरह दे सकते हैं। और बाकी कुछ जो है ट्रांजेक्शन के बारे में भी इंफॉर्मेशन मांगी थी कि जो आपने पेमेंट वगैरह रिसीव की उसके बारे में बताएं। अच्छा, जैसे प्रूफ ऑफ फुलफिलमेंट वगैरह मांगा जाता है। अब यहाँ पे जो आपका जब अकाउंट लिमिटेशंस पे जाता है तो ना ही आप जो है PayPal से PayPal पेमेंट सेंड कर सकते हैं और ना ही आप जो है विड्रॉल वगैरह कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका मसला आता है। अब यहाँ पे नेक्स्ट चेक करें कि जी इसमें इनके पास जो लिमिटेशन जब लगी थी तो यहाँ पर PayPal ने जो लिमिटेशन इन पर भी लगाई कि ना तो ये पेमेंट सेंड कर सकते थे PayPal से PayPal और ना ही ये बैंक ट्रांसफ़र कर सकते थे, यानी जो विड्रॉल भी नहीं कर सकते थे यहाँ से। तो ये आपके सामने यहाँ पे मसला आ रहा है। और ये जो आप जब इन्फॉर्मेशन सबमिट करते हैं तो इसके बाद तकरीबन तीन दिन का टाइम जो है PayPal लेता है, कभी इससे कम भी लग जाता है और कभी इससे ज़्यादा भी, यानी कि फिर उसके बाद आपका अकाउंट रिव्यू होता है। और जब इन्होंने इन्फॉर्मेशन सबमिट कर दी थी यहाँ पे तो आप ये चेक करें कि इनके पास ये ईमेल आई कि your information is being reviewed, यानी कि PayPal जो है वो इन्फॉर्मेशन रिव्यू करने में थोड़ा सा टाइम लगता है और नॉर्मली तकरीबन तीन दिन लग जाते हैं। और अब यहाँ पे इनके पास फिर कुछ ही देर के बाद जो ईमेल भी आ गई कि your account access has been restore, यानी PayPal ने जो इनका अकाउंट था वो वापस बिल्कुल नॉर्मल कर दिया था, रिस्टोर कर दिया था। अब इसके बाद जब इन्होंने पेमेंट बैंक ट्रांसफ़र की तो वो थोड़ा पेंडिंग में चली गई। ये बिल्कुल नॉर्मल होता है। नॉर्मली भी PayPal से बैंक ट्रांसफ़र का टाइम तकरीबन तीन से पाँच दिन का होता है, कभी इससे कम और कभी इससे ज़्यादा भी लग जाते हैं। और अगर अकाउंट रिस्टोर होने के बाद PayPal से PayPal भी आप पेमेंट सेंड करेंगे तो बाद औक़ात वो पेंडिंग में चली जाती है सिक्योरिटी वेरिफिकेशन के लिए, या ट्वेंटी फोर आवर्स होल्ड पे चली जाती है अगले बंदे के पास। तो इससे भी आपने परेशान नहीं होना। तकरीबन दो से तीन या चार दिन के बाद जो है नॉर्मली आपका अकाउंट बिल्कुल फुल रिस्टोर हो जाता है। फिर आप बैंक ट्रांसफ़र करें या PayPal से PayPal भी ट्रांजेक्शन करें तो वो ओके होती है, कोई मसला नहीं आता। अच्छा, एक चीज़ और भी बता दूँ कि ये इनके पास जो PayPal का अकाउंट था यूके का था, और इन्होंने एक जो है मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि पाकिस्तान में PayPal अकाउंट की सर्विस नहीं है, तो बहुत सारे जो अकाउंट्स वो हमारे बनाते हैं, जुगाड़ से बनाते हैं। तो यूके का जो PayPal अकाउंट था, इन्होंने जो है एक यूके का ड्राइविंग लाइसेंस बनाया हुआ था और वही इन्होंने सबमिट किया, और साथ ही साथ PayPal ने जो है इनसे फेस वेरिफिकेशन भी की थी और उसके बाद इनका अकाउंट जो है वो रिस्टोर हो गया था। अब अगर आपके पास भी अगर देखें PayPal अकाउंट नहीं है तो जुगाड़ से अगर आपने बनाया है तो बहुत सारे लोग जो अकाउंट सेल करते हैं PayPal के, वो फेक डॉक्यूमेंट्स के ऊपर अकाउंट बना के सेल करते हैं। यूके यूएसए वगैरह के ड्राइविंग लाइसेंस के सैंपल जो है आपको गूगल से मिल जाते हैं, या कुछ लोग कुछ वेबसाइट से भी जो है आप बाय और सेल भी कर सकते हैं। सिंपल अगर आप गूगल में जाएँ और वहाँ जाकर सर्च करेंगे या लिखेंगे कि यूके ड्राइविंग लाइसेंस सैंपल या यूके ड्राइविंग लाइसेंस टेम्पलेट या यूएसए ड्राइविंग लाइसेंस टेम्पलेट, तो आपको वो मिल जाते हैं। और फिर लोग जो है उन्हीं को यूज़ करके जो है उनके ऊपर नाम वगैरह एडिट कर लेते हैं, फ़ोटो एडिट कर लेते हैं, डेट्स वगैरह को जो है अपडेट कर देते हैं और फिर वो PayPal में सबमिट करके जो है अकाउंट को रिस्टोर करवा लेते हैं।
लेकिन देखिए, ये जो तरीका मैं बता रहा हूँ आपको, ये जुगाड़ होता है, हंड्रेड परसेंट सेफ़ नहीं होता, लेकिन काम करता है। मैं ऐसे पर्सनली बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने सऊदीया के, यू फिर फिलीपींस के, यूएई के, यूके या यूएसए वगैरह के जो अकाउंट्स हैं वो PayPal के बनाए हैं, फेक डॉक्यूमेंट्स पे बनाए और फेक डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए उन्होंने अकाउंट को अप्रूव वगैरह भी कराया। जब लिमिटेशंस पे गए तो रिस्टोर भी हुए अकाउंट। तो आप ये सब दोबारा भी ट्राई कर सकते हैं। शुक्रिया।